दोस्तों, STUDY91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप सभी के समक्ष भारतीय संविधान की क्लास में अगले लेक्चर सीरीज को लेकर हाजिर हूं। दोस्तों, आज हमारा 190 लेक्चर हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले इसी सीरीज में 150 लेक्चर हम लोगों ने इतिहास विषय में कवर किया, जिसमें एंशिएंट, मिडावल और मॉडर्न हिस्ट्री पर विस्तार से चर्चा किया गया। 151 नंबर से लेकर आज 190 नंबर तक की जो क्लास है, ये हम भारतीय संविधान की क्लास कर रहे हैं, यानी कि आज हमारी संविधान विषय पर 40वीं क्लास है। जी हाँ दोस्तों, और आप कल्पना करिए कभी और कितना क्लास आने वाला। सोचो अभी हम लोग Supreme Court पर जस्ट पहुंचे हैं, यानी बहुत विस्तार से एक एक टॉपिक पर इत्मीनान से चर्चा करते चल रहे हैं। और आज की क्लास अगर आप देख लेते हैं तो आपके तैयार हो जाएंगे पूरे 5700 सवाल। कितना? 5700 सवाल, बहुत बड़ी बात है दोस्तों। आप साथ में बने रहिए, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था ना ये सीरीज बहुत लंबी चलने वाली है। तो दोस्तों आज जो हमारा टॉपिक है यह है दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित, और उसमें सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी योग्यताएं क्या होती हैं, उनकी नियुक्ति से संबंधित सवाल, कार्यकाल से संबंधित सवाल और पद समाप्ति से संबंधित कई सारे सवाल आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं। जैसे कि कौन से सवाल, जैसे वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो जनरल नॉलेज का सवाल हो गया कि कौन है ये आपको बताना है। अगला लिख रहा है, अच्छा ये बड़ा आसान सा है ना, मैं पूछ दूं दोस्तों किस नंबर के हैं तो कठिन हो जाएगा, मैं पूछ लूं दोस्तों इन्हें कब अपॉइंट किया गया तो और ज्यादा कठिन हो जाएगा, और इसे इन्हें किसके द्वारा अपॉइंट किया गया तो और ज्यादा कठिन हो जाएगा। तो हम तो विस्तार से चर्चा करेंगे, ठीक है। आगे लिख रहा है किस अनुच्छेद के अनुसार न्यायाधीशों के वेतन भत्ते की व्यवस्था की गई, ये किस आर्टिकल में दिया गया है। Supreme Court हर और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को कौन हटा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय के किस, सर्वोच्च न्यायालय किस संस्था का निरीक्षण कर सकता है। न्यायालय के मित्र को क्या कहा जाता है। ऐसे तमाम सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। विश्वास कीजिए, आप साथ में बने रहिए, ऐसे ऐसे सवाल आपको दूंगा ना कि आप भी कहोगे कि वाकई सर आपकी क्लास लेने के बाद बहुत मजा आ जाता है, ठीक है। याद रखेंगे STUDY91 के प्लेटफॉर्म से आप सभी के लिए कई विषय के लिए फाउंडेशन बैच लॉन्च किया गया। फाउंडेशन बैच क्या है दोस्तों, ये आपकी नींव मजबूत करेगा। देखो फाउंडेशन मजबूत रहा ना तो आप चाहे कितने भी तल्ले की बिल्डिंग लगा लीजिए, कभी गिरने वाली नहीं है। उसी तरह से एजुकेशन में भी आपका फाउंडेशन यानी नींव मजबूत होना चाहिए। उसके बाद भारत का कोई भी एग्जाम आप दीजिए, कभी आपकी नींव कमजोर नहीं होगी। आप एक मौका तो दे के दीजिए, ठीक है। ये देखिए, ये यहाँ पॉलिटी का बैच है, हिस्ट्री का बैच है, हिंदी का बैच है, ऐसे कई सारे बैच हैं। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। मैं चलता हूं सीधे अपने सवाल पर, ठीक है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, आज हमारा कौन सा लेक्चर है, तो 190 आज हमारा लेक्चर कंप्लीट हो रहा है। 5700 सवाल हैं, योग्यताएं, नियुक्तियों और कार्यकाल से संबंधित सवाल को अटेंड करेंगे। पहला सवाल बहुत सोच समझ के पढ़िएगा और जवाब दीजिएगा। लिख रहा है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति। जी हां दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति ये कौन करता है, कौन दोस्तों उसे अपॉइंट करता है, ठीक है। लिख रहा है किसके हो, तो लिख रहा है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को। अच्छा, यहां यह भी बस पूछ सकता था कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को दोस्तों कौन नियुक्त करता है, चाहे न्यायाधीश की बात करें चाहे मुख्य न्यायाधीश की बात करें। याद रखेंगे दोस्तों कौन करता है, तो याद रखेंगे भारत का राष्ट्रपति। कौन दोस्तों, भारत का जो राष्ट्रपति होता है दोस्तों, राष्ट्रपति होता है उसके द्वारा दोस्तों यहां पर न्यायाधीशों को नियुक्त किया जाता है, ठीक है। ये पहला और इंपॉर्टेंट सवाल, ठीक है। दूसरा सवाल लिख रहा है कि राष्ट्रपति द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति किसके परामर्श के आधार पर की, किया जाता है दोस्तों, वो किससे किससे पूछ करके यह नियुक्ति करता है। तो दोस्तों देखो, अब लोग ये समझेंगे कि शायद प्रधानमंत्री सबसे बड़ा पद होता है तो प्रधानमंत्री उत्तर कर लिया जाए, लेकिन जैसे ही दोस्तों आपने प्रधानमंत्री उत्तर किया, जान जाओ आप अपने एक नंबर आप खो दिए, ठीक है। अब दूसरे नंबर पर हो सकता है दिमाग में काम करे राज्यपाल, लेकिन क्योंकि मामला दोस्तों Supreme Court का, इसलिए राज्यपाल भी उत्तर नहीं हो सकता। तीसरे नंबर पर दोस्तों Supreme Court का न्यायाधीश, तो दोस्तों वो तो सवाल ही आपसे पूछ रहा है कि Supreme Court के न्यायाधीश की नियुक्ति ये किससे पूछकर किया जाता है, ये बड़ा सवाल हो गया। तो याद रखेगा ये पूछा जाता है सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश से। किससे दोस्तों? सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय एवं एवं उच्च न्यायालय के उच्च न्यायालय जो Supreme Court है और जो हाई कोर्ट है दोस्तों, ठीक है, Supreme Court और हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के मुख्य न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश से दोस्तों परामर्श करके तब यहां दोस्तों जो सामान्य वाले न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति की जाती है। यहां सीजेआई की बात नहीं कर रहा है, एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, एक न्यायाधीश होते हैं। वर्तमान में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है तो याद रखेंगे तैंतीस प्लस वन, ठीक है। तो तैंतीस क्या है दोस्तों, तैंतीस तो न्यायाधीश हो गए, तैंतीस न्यायाधीश हो गए और एक क्या हो गए दोस्तों, चीफ जस्टिस हो गए, सीजेआई हो गए, याद रखेंगे, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों, ये संख्या कब बढ़ी है? ये पहले संख्या 31 थी, ये संख्या 2021 में बढ़ी है। ये हम लोगों ने पीछे पढ़ा है, आपने नहीं ध्यान दिया क्या? ध्यान दीजिए भाई, कल की क्लास में हम लोग पढ़े थे, इसलिए मैं कहता हूं आप सीक्वेंस से क्लास को देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है Supreme Court के न्यायाधीश की न्यूनतम आयु क्या है, ठीक है। देखिए न्यूनतम आयु की कोई सीमा नहीं है, कोई सीमा नहीं है, ठीक है। न्यूनतम आयु के लिए दोस्तों कोई सीमा नहीं है। हाँ, अगर आपसे पूछ देता दोस्तों अधिकतम आयु, अधिकतम आयु, तब आप बताते दोस्तों इनके रिटायरमेंट का टाइम, ठीक है। और इनको कब रिटायरमेंट दिया जाता है? जब ये हो जाते दोस्तों पैंसठ वर्ष के। कब हो जाते हैं? जब ये पैंसठ वर्ष के हो जाते हैं तब इन्हें रिटायरमेंट दिया जाता है, तो उस समय आप कह सकते हैं, लेकिन न्यूनतम आयु के लिए यहां पर कोई सीमा वगैरह नहीं है। इस सवाल को आप याद रखेंगे, ठीक है। अगला सवाल लिख रहा है व्यावहारिक तौर पर, ब्याह कर लीजिएगा, ठीक है। व्यावहारिक तौर पर कौन सा कौन सा न्यायाधीश उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनता है, ठीक है। व्यावहारिक तौर पर दोस्तों जो वरिष्ठतम सदस्य होता है, ठीक है, वरिष्ठतम सदस्य होता है दोस्तों, उसे क्या बनाया जाता है दोस्तों, उसे उच्चतम न्यायालय यानी Supreme Court का, उसे Supreme Court का क्या बना क्या बनाया जाता है दोस्तों, सीजेआई बनाया जाता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। जो भी Supreme Court का सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश होता है उसे जो एक मौका दिया जाता है, याद रखेंगे। वैसे वहां पर कोलोजियम पद्धति है, उसको ध्यान में रखते हुए सारा काम किया जाता है। अगला सवाल तीन लाइन का सवाल है, पढ़ करके टेंशन हो सकता है या बिना पढ़े भी कई बार बच्चे छोड़ सकते हैं, अरे सर तीन लाइन का सवाल डर गया सर। नहीं डरना नहीं भाई, सवाल तो पढ़ो क्या दे रहा है। लिख रहा है राष्ट्रपति द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति से पहले कौन अनिवार्य रूप से चार वरिष्ठतम न्यायाधीशों के समूह से परामर्श लेता है, फिर इसके आधार पर राष्ट्रपति को क्या करता है, परामर्श देता है, ठीक है। पहले इन चारों से डिस्कस करता है, फिर राष्ट्रपति को परामर्श देता है। दोस्तों कौन, याद रखेगा, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होता है वो ये सब काम करता है। उसके बाद दोस्तों क्या होता है, जब परामर्श देता है तब जाके राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं, ठीक है। कुल मिला जुला के दोस्तों तीन लोग हैं, एक तरफ राष्ट्रपति को बिठाइए, दूसरी तरफ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को बिठाइए, तीसरे तरफ वो जो कोलोजियम की पैनल है ना जिसमें चार वरिष्ठ न्यायाधीश बैठे उनको बैठाइए। ये तीन श्रेणी के लोग मिलकर के फैसला करते हैं कि Supreme Court के अन्य न्यायाधीश कौन होंगे, क्योंकि अन्य न्यायाधीशों की संख्या एक नहीं है, कितनी है, तैंतीस है, थर्टी थ्री है, ठीक है। और सीजेआई तो अलग है, कुल मिला के चौंतीस हो जाती है। इसलिए आप ये सवाल भी याद रखेंगे। तीसरा सवाल नीचे दे रहा है, लिख रहा है न्यायालय के मित्र को दोस्तों क्या कहते हैं, ठीक है, न्यायालय के मित्रों का क्या कहते हैं। ये अपने आप में सबसे ज्यादा डिफिकल्ट सवाल है। सवाल अगर परीक्षा में आ जाए तो 99% लोग दोस्तों यहां गलत जवाब देंगे। आप सोच भी सकते हैं न्यायालय मित्र को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है एमिकस क्यूरी। क्या कहते हैं, एमिकस क्यूरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, एमिकस, एमिकस क्यूरी कहा जाता है। देखिए ध्यान दीजिए, जब आप Study91 पर होते हैं ना, मेरा प्रयास ये होता है कि आपको कम समय में कितना ज्यादा से ज्यादा, कितना बेहतर क्वेश्चन का कलेक्शन करके मैं आपको दूं कि आप इस चैप्टर पर अपनी बेहतरीन तैयारी कर पाएं। वैसे हमारा फाउंडेशन बैच है, अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये पढ़कर बहुत मजा आ रहा है ना, सोचो ये मेरा, ये हमारे फाउंडेशन बैच का केवल दस प्रतिशत हिस्सा है। ये दस प्रतिशत अगर इसमें आप पढ़कर खुश हो तो रहिए खुश, लेकिन अगर आप नब्बे परसेंट चीजें और जानना चाहते हैं तो आप पॉलिटी के फाउंडेशन बैच में आइए। आपको विश्वास दिलाता हूं उतना खूबसूरत तरीके से आपने कभी पढ़ा नहीं होगा संविधान को, ना कभी पढ़ेंगे आगे, ठीक है। आप मौका दीजिए फिर आप समझेंगे, ठीक है। आगे बढ़ रहा है, अगला सवाल लिख रहा है किस अनुच्छेद के अनुसार न्यायाधीशों के वेतन भत्ते की व्यवस्था की गई, ठीक है। अगर हम पूछें न्यायाधीशों के बारे में दोस्तों कहां बताया गया है, तो याद रखिएगा न्यायाधीश में कहां के, Supreme Court के न्यायाधीश के बारे में, ठीक है। Supreme Court के न्यायाधीश के बारे में दोस्तों कौन सा अनुच्छेद प्रावधान करता है, तो हम पढ़ते हैं अनुच्छेद एक सौ चौबीस के बारे में कि एक सौ चौबीस दोस्तों इस बारे में प्रावधान करता है। फिर इनका वेतन भत्ता कहां जाएगा, तो चौबीस में न्यायाधीश हैं और पच्चीस में फिर मुद्रा की बात हो जाए कितना, तो एक सौ पच्चीस में, अनुच्छेद एक सौ पच्चीस में मुद्रा की बात होगी। लिख रहा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन जो है दोस्तों ये किस निधि से आहरित होता है, तो यह भारत की संचित निधि से दिया जाता है। किससे दोस्तों, भारत की भारत की संचित निधि से दिया जाता है। आपके मन में एक सवाल और होगा, सर वेतन दिया कितना जाता है, तो जो सीजेआई होते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, इनका वेतन होता है दोस्तों दो दशमलव आठ शून्य लाख, यानी दो लाख अस्सी हजार, ठीक है। और दोस्तों जो अन्य न्यायाधीश होते हैं, जो अन्य न्यायाधीश होते हैं उनका वेतन होता है दोस्तों ढाई लाख रुपया महीना। क्या होता है दोस्तों, ये मैं महीना का बता रहा हूं, ढाई लाख रुपया महीना, और ये होते हैं दोस्तों दो लाख अस्सी हजार रुपया महीना, ठीक है। अब आप कहेंगे सर इससे अच्छा है ना इसी की तैयारी करते हैं, बहुत बढ़िया है, करिए तैयारी। देखिए कठिन दुनिया में कुछ नहीं है, पद पर कोई ना कोई व्यक्ति ही तो बैठता है, बस आप एक बार मन बना लीजिए ना और काम करिए ना, दो चार साल में मुझे लगता है सब संभव। अधिकतम बता रहा हूं दो चार साल, दो चार क्यों, पहले तो अपनी बुरी आदत को दूर करने में साल दो साल लग जाएगा। जो आदत है ना बैठने की, जो आदत है ना पढ़ने की, जो आदत है हमेशा बाजार में चकाचौंध देखने की, जो आदत आपको मोबाइल में रील देखने की है, पहले उससे मुक्त होने में साल दो साल लगेगा, तब जो आप फ्रेश हो पाएंगे, ठीक है। और जब आप साफ सुथरा हो जाएंगे ना, तब छह महीना से लेके एक साल या अधिकतम दो साल में आप भारत का कोई भी एग्जाम पास कर सकते हैं। कोई भी मतलब कोई भी, सिर्फ आपको ध्यान से पढ़ने की जरूरत है, चीजों को समझने की जरूरत है, हर चीज पर अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करने की जरूरत है। कठिन दुनिया में कुछ भी नहीं है, मौका तो दीजिए एक बार, अपने आप को मौका दीजिए, हमें नहीं, हमें मौका मत दीजिए, हम भगवान भरोसे हैं, ऐसे चल रहा है हमारा गाड़ी, ठीक है। अपने आप को मौका दीजिए। अगला सवाल लिख रहा है, किस अनुच्छेद के अनुसार आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति न्यायाधीशों के वेतन भत्तों में कमी कर सकता है, ठीक है। देखिए राष्ट्रपति के वेतन भत्ते में कमी नहीं हो सकती, लेकिन दोस्तों इन लोगों के वेतन भत्ते में कमी हो सकती। और ये दोस्तों किस अनुच्छेद में बताया गया है, तो आपसे सीधे सीधे लिख रहा है दोस्तों किसके बारे में, किसके बारे में, आपातकाल के दौरान। आप पढ़ते हो दोस्तों हमारे देश में तीन तरह का आपातकाल लगाया जाता है। एक होता है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत, जिसे हम राष्ट्रीय आपातकाल कहते हैं। एक होता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत, जिसे हम कहते हैं राज्यों में संवैधानिक तंत्र यदि विफल हो जाए तब दोस्तों आपातकाल लगता है, तो राज्यों में आपातकाल या राज्य में कुछ आंशिक रूप से आपातकाल। और तीसरा होता है वित्तीय आपातकाल, जो आज तक हमारे देश में लगा ही नहीं। वित्तीय आपातकाल के बारे में अनुच्छेद तीन सौ साठ में बताया गया है और उसी वित्तीय आपातकाल के तहत इन लोगों के वेतन भत्ते में कमी की जाती है। तो लिखिएगा अनुच्छेद तीन सौ साठ, फिर लिखिएगा चार ख, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ साठ चार ख में दोस्तों इसके बारे में बताया गया, किसके बारे में, राष्ट्रपति के वेतन भत्तों में कमी करने के बारे में बताया गया। पूरी बात समझ में आ गया ना, आएगा समझ में, कहां जाएगा, हर चीज चैप्टर से जुड़ा हुआ है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश किस आयु में दोस्तों सेवानिवृत्त होते हैं। हाँ, ये सवाल तुम लोग पीछे पढ़ चुके हैं दोस्तों, ये पैंसठ वर्ष की आयु में दोस्तों सेवानिवृत्त होते हैं। ये तो सिंपल, ये तो सिंपल सा सवाल हो गया। लिख रहा है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को कौन हटा सकता है। बहुत बढ़िया सवाल दोस्तों कि चाहे सुप्रीम कोर्ट की बात करें चाहे हाई कोर्ट की बात करें, इनके न्यायाधीश को दोस्तों कौन हटा सकता है। तो याद रखेगा संसद के दोनों सदनों से, संसद के, देखिए कितना लंबा प्रावधान होता है, दोनों सदनों के विशेष बहुमत, विशेष बहुमत, विशेष बहुमत मतलब क्या हो जाता है, दो तिहाई बहुमत लाना पड़ेगा, ठीक है। विशेष बहुमत मतलब दो तिहाई बहुमत से, ठीक है, दो तिहाई बहुमत से क्या किया जा सकता है, इनको हटाया जा सकता है। पहले संसद के दोनों सदनों में प्रस्ताव पास किया जाएगा, उस पर दो तिहाई लोग अपनी मंजूरी देंगे कि हाँ इस न्यायाधीश को क्या करना चाहिए, चेंज करना चाहिए। तब दोस्तों उस प्रस्ताव के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा दोस्तों, राष्ट्रपति द्वारा क्या किया जाता है, इन्हें इनके पद से हटाया जा सकता है। इतनी लंबी प्रक्रिया होती है। और लोग शॉर्टकट में क्या पढ़ते हैं, राष्ट्रपति हटा देता है। अरे राष्ट्रपति अपने मन से नहीं हटा देता है, संसद के दोनों सदनों में प्रस्ताव कौन पारित कराएगा, साधारण नहीं, विशेष बहुमत वाला प्रस्ताव, ठीक है, उसको ध्यान में रखिए। लिख रहा है साबित कदाचार की अवस्था में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से कैसे हटाया जा सकता है। तो हम पढ़ते हैं दोस्तों, किताबों में पढ़ते हैं महाभियोग लगाकर। क्या लगाकर दोस्तों, महाभियोग लगाकर। लेकिन दोस्तों नितिन सर ने आपको पढ़ाया कि महाभियोग तो सिर्फ राष्ट्रपति पर लगता है, ठीक है, राष्ट्रपति पर लगता है, बिल्कुल सही है। ये महाभियोग किसी और पर नहीं लगता। इसलिए दोस्तों इस सवाल का सही उत्तर पता क्या होना चाहिए, याद रखेगा, साबित कदाचार और असमर्थता के आधार पर ही हटा दिया जाता है। साबित कदाचार एवं असमर्थता, असमर्थता के आधार पर ही दोस्तों हटाया जाता है। इस पॉइंट को याद रखेगा, क्योंकि हमने आपको पढ़ा है कि हमारे देश में महाभियोग की प्रक्रिया सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति के लिए बनी है, किसी अन्य के लिए नहीं। बाकी लोगों को साबित कदाचार और असमर्थता के आधार पर हटाया जाता है, महाभियोग के आधार पर नहीं हटाया जाता। निवेदन है, किताब उठाइए, फिर से पढ़िए, समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है। आगे सुनिए, लिख रहा Supreme Court के कितने न्यायाधीश, कितने न्यायाधीशों पर अब तक दोस्तों महाभियोग लगाया गया है, तो याद रखिएगा किसी भी न्यायाधीश पर नहीं, ठीक है, किसी भी न्यायाधीश, न्यायाधीश पर नहीं, ठीक है। अभी तक दोस्तों जिसे हम महाभियोग नाम दे रहे हैं, अभी तक किसी भी जो है न्यायाधीश पर यह नहीं लगा, चाहे उसे हम साबित कदाचार या असमर्थता की बात ही क्यों ना कर लें, लेकिन अभी तक किसी पे नहीं लगा है। लेकिन आप देश में पहला और एकमात्र महाभियोग का मामला दोस्तों Supreme Court के किस न्यायाधीश का था जो लोकसभा में पारित नहीं हो सका, ठीक है। देखिए पारित हो जाता तब तो दोस्तों हो गया तो हो गया, लेकिन दोस्तों पारित नहीं हो सका था। उनका नाम था रामास्वामी। क्या नाम था दोस्तों? रामास्वामी। पूरा नाम था वी रामास्वामी शायद, ठीक है। यहां लिख लीजिए न्यायमूर्ति, न्यायमूर्ति वी वी रामास्वामी। अब आपके मन में अगला सवाल आ गया होगा, सर ये कब थे न्यायमूर्ति? बहुत बढ़िया सवाल है। तो याद रखिएगा ये न्यायमूर्ति थे दोस्तों वर्ष 1921 से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी तक। कब थे? उन्नीस सौ इक्यानवे से तिरानवे, वही साल है जब भारत में न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई थी, ठीक है, जिसके तहत क्या किया गया था, एल की एल क्यू पी लाइसेंसिंग, कोटा और परमिट को समाप्त करके लिबरलाइजेशन यानी उदारीकरण, प्राइवेटाइजेशन यानी निजीकरण और ग्लोबलाइजेशन यानी वैश्वीकरण की नीति को लागू किया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? प्रथम मुख्य न्यायाधीश दोस्तों कौन थे? हीरालाल जे कानिया। क्या नाम दोस्तों? हीरालाल, हीरालाल जे जे कानिया। ये भारत के दोस्तों पहले क्या थे? ये भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। कब मुख्य न्यायाधीश इन्हें बनाया गया था? तो 26 जनवरी 1951 को ये न्यायाधीश बने थे और अगले एक साल के लिए नवंबर उन्नीस सौ बावन में, सॉरी 26 जनवरी 1950 को बने थे और इक्यावन में दोस्तों, इक्यावन में 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950 से लेकर के, सही लिख दे रहा हूं इसको, ठीक है, 1950 से लेकर के कब तक दोस्तों? तो याद रखिएगा नवंबर, नवंबर 1951 तक दोस्तों ये क्या थे? भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे, जिनका नाम था हीरालाल जे कानिया। क्या नाम था? हीरालाल जे कानिया। ये दोस्तों पहले मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारी किताबें लॉन्च की गई। आप एक मौका दीजिए, जुड़िए हमारे साथ, आपको खुद लगेगा कि नितिन सर के आने के साथ जुड़ने से हमें कुछ फायदा मिला है, ठीक है। किताबों के साथ साथ दोस्तों हमारे पास कोर्सेज हैं, ई बुक हैं, आपको जो कुछ भी चाहिए आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन पे विजिट करिए, Study91 के वेबसाइट पर, वहां आपको सब कुछ मिलेगा। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर दोस्तों, आप कॉल करके संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ा जाए अगले सवाल पर। लिख रहा सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश। देखिए यहां बच्चे समझते हैं ना, याद रखेगा सर्वोच्च न्यायालय की अगर हम पूछें प्रथम महिला, महिला मुख्य न्यायाधीश आज तक कोई बना क्या? मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। अगर मुख्य न्यायाधीश की बात करें मतलब सीधा सीधा आप सीजेआई की बात करें, ठीक है, तो याद रखिए नहीं, आज तक किसी महिला को इस पद पर नहीं भेजा गया। याद रखिएगा चीफ जस्टिस की बात नहीं हो रही है, ये बात हो रही है सुप्रीम कोर्ट के जो अन्य न्यायाधीश हो रहे हैं उनकी बात हो रही है। और उस पद पर पहली बार दोस्तों फातिमा बीबी बैठी थी। कौन दोस्तों? फातिमा बीबी दोस्तों चुनी गई थी। ये आप याद रखिएगा, ये बड़ा अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल भी है। अगला सवाल देखिए, लिख रहा सर्वाधिक समय तक सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले व्यक्ति कौन है या रहने वाले न्यायाधीश कौन है दोस्तों? तो इनका नाम है न्यायमूर्ति, अच्छा वर्तमान में दोस्तों डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं, उनके पिताजी थे दोस्तों वाई वी चंद्रचूड़। क्या नाम था दोस्तों? वाई वी, वाई वी चंद्रचूड़, ठीक है, चंद्रचूड़, ठीक है, चंद्रचूड़ जी। ये दोस्तों सबसे लंबे समय तक भारत में क्या थे दोस्तों? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रहे हैं। यही आपसे पूछ रहा दोस्तों, क्या पूछा? सर्वाधिक समय तक, सबसे ज्यादा समय तक। आपने मन में आ गया होगा सर कब से कब तक, तो याद रखिएगा 1978 से लेकर लगातार दोस्तों 1985 ईस्वी तक दोस्तों लगातार ये क्या रहे दोस्तों, ये मुख्य न्यायाधीश रहे। सर 7 साल मुख्य न्यायाधीश रहे। जी हां दोस्तों, याद रखेगा नाम क्या दोस्तों? वाई वी चंद्रचूड़। लिख रहा मुख्य न्यायाधीश एम हिदायतुल्ला। एम हिदायतुल्ला याद रखेगा ये एकमात्र अभी तक के एकमात्र ऐसे न्यायमूर्ति हैं या न्यायाधीश हैं, न्यायाधीश हैं जो क्या बने थे दोस्तों, जो राष्ट्रपति पद के लिए दोस्तों चुने गए थे, ये आप याद रखिएगा। तो ये आपके लिए दोस्तों अच्छा सवाल है। अच्छा, इनका कार्यकाल आपसे पूछा है तो कार्यकाल याद रखिएगा अड़सठ से सत्तर तक, ठीक है, अड़सठ से सत्तर तक। अब इसके आगे मुझसे मत पूछेगा सर महीना क्या था, वो हमें नहीं पता, ठीक है, महीना ना हमें पता है ना आपको याद रखने की जरूरत है। हाँ, पहले थे हीरालाल जी कानिया, तो 26 जनवरी 1950 में उन्हें नियुक्त किया गया था। नवंबर, वो भी डेट हमको नहीं पता है, नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन तक वो थे, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट था, उसे याद रखेंगे। जहां इंपॉर्टेंट होगा वहां मैं बता दूंगा, ठीक है। लिख रहा है मुख्य न्यायाधीश वाईवी चंद्रचूड़ का दोस्तों कार्यकाल क्या था, बताया तो इनका कार्यकाल दोस्तों 1978 से लेके उन्नीस सौ पचासी ईस्वी तक था वाईवी चंद्रचूड़ जी का कार्यकाल, ठीक है। लिख रहा है मुख्य न्यायाधीश पीएन भगवती का कार्यकाल क्या रहा। पीएन भगवती के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं दोस्तों, पीएन भगवती को पीआईएल का जनक कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों, इन्हें पीआईएल का जनक कहा जाता है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहा जाता है, ठीक है, पीआईएल। अभी आगे सवाल भी आएगा पीआईएल का, तो पीआईएल का जनक कहा जाता है। अच्छा, आपसे पूछा कि पीएन भगवती का कार्यकाल क्या था, तो याद रखेगा पचासी से छियासी, ठीक है, पचासी से छियासी। किसके बाद दोस्तों आए थे, याद रखेगा सीधा सीधा यहां पर वाईवी चंद्रचूड़ जी के बाद अगला नंबर किसका था, पीएम भगवती जी का था, याद रखेंगे। लिख रहा मुख्य न्यायाधीश पर कमल नारायण, जिनका शॉर्टकट के नाम है के एन सिंह, ठीक है, तो के एन सिंह का कार्यकाल रहा। क्यों के एन सिंह के बारे में पढ़ रहे हैं, याद रखेगा सबसे सबसे कम समय के लिए, सबसे कम सबसे कम समय के लिए ये क्या थे दोस्तों, ये न्यायाधीश बने रहे, मुख्य न्यायाधीश, वो भी चीफ जस्टिस थे। कब से कब तक, तो याद रखें दोस्तों नवंबर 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 1900। अच्छा एक चीज और, ये कितने दिन के लिए थे, तो यहां याद रखेगा केवल 17 दिन के लिए दोस्तों इनको क्या चुना गया था, न्यायाधीश चुना गया था, ठीक है, 17 दिन के लिए। ये नवंबर पच्चीस उच्चीस के आसपास आए थे, अब उसी में 17 जोड़ लीजिएगा, 25 नवंबर, ठीक है, 25 नवंबर से आए थे और 17 जोड़ेंगे तो 25 और 5 इधर हो जाएगा, 7 5 12, 7 नहीं कितना हो जाएगा 25 में और 12 हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है, तो 12 हो जाएगा, 12 उधर और 7 इधर, ठीक है, 12 5 17, ठीक है। तो ये कब दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे की बात हो रही है, इस इक्यानवे, ठीक है, तो यहां क्या हो गया 12 दिसंबर, 12 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक दोस्तों ये थे। कमल नारायण जी की बात हो रही है, के एन सिंह जी की बात हो रही है, सबसे कम समय, मुझे खाली यही याद था भाई, ठीक है, नवंबर में था और ये पता नवंबर से दिसंबर गए थे, तो थोड़ा सा वहां मैं मिसमैच कर रहा हूं, एक बार आप चेक जरूर कर लीजिएगा यहां पर, ठीक है। अगला सवाल करा, वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? बच्चा बच्चा जानता दोस्तों वर्तमान में कौन है, तो दोस्तों इसके पहले हमने पढ़ा था न्यायमूर्ति वाई वी चंद्रचूड़, न्यायाधीश वाई वी चंद्रचूड़, ठीक है, चंद्रचूड़ जी के बारे में पढ़ा था। चंद्रचूड़ जी के पुत्र हैं दोस्तों, याद रखेगा डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, न्यायमूर्ति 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 डी वाई डी वाई, ठीक है, डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, चंद्रचूड़, ठीक है, ये दोस्तों वर्तमान में है। और ये किस नंबर के हैं? तो ये भारत के पचासवें नंबर के क्या हैं दोस्तों? सीजेआई हैं। ये आप याद रखिएगा, पचासवें नंबर के सीजेआई हैं, ठीक है। कब दोस्तों इनके चुना गया था? तो 9 नवंबर 2022 को इनको चुना गया था। 9 नवंबर 2022 को इनको चुना गया था। पचासवें नंबर के ये मुख्य न्यायाधीश हैं। किसने चुना था? तो द्रौपदी मुर्मू जी ने चुना था, राष्ट्रपति के द्वारा चुना होता है ना। लेकिन अब भारत में न्यायपालिका की प्रकृति कैसी है दोस्तों? तो हमारे यहाँ प्रकृति दोस्तों एकीकृत है। क्या दोस्तों? एकीकृत है, मतलब क्या दोस्तों इसका एक सिस्टम है। सबसे टॉप पर कौन है? Supreme Court, उसके नीचे हाई कोर्ट, उसके नीचे अधीनस्थ न्यायालय। ये एकीकृत प्रक्रिया है दोस्तों न्याय की प्रकृति अगर आपसे पूछे तो। लिख रहा सर्वोच्च न्यायालय किस संस्था का दोस्तों निरीक्षण कर सकता है? तो दोस्तों सबसे टॉप पर तो Supreme Court है और उसके नीचे अधीनस्थ न्यायालय, जो हाई कोर्ट है, जो अन्य न्यायालय है, उन्हें अधीनस्थ न्यायालय कहा जाता है। तो जो भी अधीनस्थ न्यायालय हैं, अधीनस्थ न्यायालय हैं, उनका दोस्तों क्या कर सकता है? उनका निरीक्षण कर सकता है। कौन दोस्तों? Supreme Court उनका निरीक्षण कर सकता है। यही सवाल आपसे पूछ रहा था, ठीक है। तो सिंपल सा है, इसको आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। लिख रहा है जनहित याचिका। अभी हमने पीछे पढ़ा था दोस्तों, जनहित याचिका का जनक किसे कहा जाता है दोस्तों? जनक कहा जाता है पी एन भगवती जी को। किसे कहा जाता है? पी एन भगवती जी को कहा जाता है। इनका कार्यकाल क्या रहा दोस्तों? तो कार्यकाल रहा पचासी से छियासी, पचासी से छियासी दोस्तों कार्यकाल रहा। लिख रहा है कि पीआईएल दायर की जा सकती। पीआईएल दोस्तों कहां दायर किया जाता है? तो पीआईएल चाहे Supreme Court में दायर किया जाता है, चाहे हाई कोर्ट में दायर किया जा सकता है, इसको याद रखेगा यही दो जगह पे। और किसके विरुद्ध दायर किया जाता है? तो लोक सेवक के विरुद्ध। हमेशा याद रखेगा पीआईएल प्राइवेट संस्थान के विरुद्ध नहीं दायर किया जा सकता, केवल और केवल लोक सेवक के विरुद्ध, लोक सेवक के विरुद्ध ही इसे दायर किया जा सकता है। यानी जब क्या हो दोस्तों, सरकारी नौकर के द्वारा किसी को हानि पहुंचाया जाए तब दोस्तों ये पीआईएल दाखिल किया जाता है, ठीक है। लिख रहा किस अधिनियम के तहत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुआ था? तो सबसे पहले बना था दोस्तों रेगुलेटिंग एक्ट आया था, रेगुलेटिंग एक्ट आया था, ठीक है। ये आया था दोस्तों 1773 ईस्वी में, ठीक है, 1773 ईस्वी में आया था। और उसी से दोस्तों क्या हुआ था, Supreme Court की स्थापना किया गया था। कहां पर? पश्चिम बंगाल में किया गया था। अगर लेटेस्ट में सवाल देखेंगे तो एक और अधिनियम आया था, भारत सरकार अधिनियम 1935। क्या आया था दोस्तों? भारत सरकार अधिनियम 1935 जो आया था, इससे वर्तमान में जो न्यायालय बना है दोस्तों वो इसी के थ्रू बना है, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा किस देश की न्याय प्रणाली से, किस देश की न्याय प्रणाली से प्रेरित होकर भारत में सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई। तदर्थ न्यायाधीश को क्या कहते हैं दोस्तों? एड हॉक। क्या कहते हैं? एड हॉक। एड हॉक जजों की नियुक्ति दोस्तों, यानी जरूरत पड़ने पर जो रिटायर्ड जज हैं दोस्तों उनको काम करने के लिए बुला लिया जाता है। क्यों? क्योंकि उनके पास काम का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है, इसलिए उन्हें वापस बुलाया जाता है। तो एडहॉक जज का जो कॉन्सेप्ट हमारे देश में आया है ये फ्रांस से लिया गया। कहां से लिया गया है? यह फ्रांस देश से लिया गया है, इसे आप स्पेशली याद रखिएगा, ठीक है। आप पढ़ रहे होंगे तो आपको खुद भी लग रहा होगा कि नहीं, नितिन सर की क्लास में आने के बाद हमें बहुत सारे नए सवाल मिले। आप सवाल का उत्तर तो दीजिए। देखिए एक एक आदत मेरी है, मैं आपको ऑप्शन नहीं दे सकता। ऑप्शन दूंगा तो क्या फायदा ऑप्शन देने का, क्योंकि तीन ऑप्शन तो गलत ही होंगे, सही तो एक ही ऑप्शन होगा ना। फिर आप गलत पढ़ने के लिए क्यों परेशान रहते हैं भाई, सही पढ़ो ना, गलत पढ़ने की क्या जरूरत है। आगे बढ़ो, लिख रहा है सर्वोच्च न्यायालय में न्यायपालिका न्यायिक कामकाज के लिए, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायिक कामकाज के लिए किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? तो सभी न्यायिक कामकाज के लिए दोस्तों सिर्फ अंग्रेजी भाषा का प्रयोग। अब जिस बच्चे को नहीं पता होगा वो हिंदी भी कर लेगा कि नहीं, हिंदी में काम होता नहीं। न्यायिक भाषा के लिए सिर्फ और सिर्फ हमारे न्यायालय में अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाता है, याद रखेंगे। उच्चतम न्यायालय के न्यायिक पुनरीक्षण का अर्थ क्या है दोस्तों? तो संवैधानिक विधियों का विधियों की जांच करना, ठीक है, संवैधानिक विधियों की विधियों की जांच करना, विधियों की जांच जांच करना। दोस्तों ये जुडिशियल रिव्यू की बात कर रहा है, ठीक है। ये न्यायिक पुनरीक्षण मतलब क्या है, इसी को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं जुडिशियल रिव्यू का नाम देते हैं। जुडिशियल रिव्यू ये किस देश से लिया गया दोस्तों? तो ये अमेरिका से लिया गया दोस्तों प्रावधान है। हम क्या करते हैं, हम अपनी ही विधियों को देखते हैं और उसमें अगर कोई कमी रहता है तो उसको सुधारने का प्रयास करते हैं, ये जुडिशियल रिव्यू का काम होता है, ठीक है। लिख रहा है उच्चतम न्यायालय का क्षेत्राधिकार दोस्तों क्या है? तो उच्चतम न्यायालय क्योंकि सबसे टॉप पर होता है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट है, उच्चतम इसीलिए कहा गया। तो दोस्तों इसका क्षेत्राधिकार प्रारंभिक क्षेत्राधिकार भी होता है, अपीली क्षेत्र प्रारंभिक क्षेत्राधिकार भी होता है, अपीली क्षेत्र भी अधिकार भी होता है। प्रारंभिक हो गया, अपीली हो गया, मतलब यहां लोग जाके अपील भी कर सकते हैं, लेकिन कब, जब नीचे से उन्हें न्याय ना मिला हो तब। और तीसरा होता है दोस्तों परामर्शदायी, परामर्शदायी क्षेत्राधिकार, ठीक है। तीन तरह के क्षेत्राधिकार देखने को मिलते हैं। प्रारंभिक तो आप जान ही रहे हैं, अपीली इसलिए क्योंकि वहां अपील भी हो सकता है, और परामर्शदायी का अर्थ क्या है, राष्ट्रपति परामर्श लेता है ना, ठीक है। राष्ट्रपति अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति राष्ट्रपति क्या करता है, अनुच्छेद 143 के तहत दोस्तों क्या करता है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से क्या करता है, परामर्श लेता है। हाँ, उस परामर्श को मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं है, लेकिन लेता है, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों ये परामर्शदायी क्षेत्राधिकार भी इसका है। तो आज के सवाल ही समाप्त होते हैं, उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा। तो आप एक बार मौका दीजिए ना, देखिए 5700 सवाल ऐसे ही विस्तार से पढ़ के हम लोगों ने समाप्त किया है, कहीं कोई इधर उधर की बातें नहीं, कम समय में ज्यादा अच्छा सवाल। और आप सवाल का ना क्वालिटी चेक करिए, आप ना कभी जितना सवाल आपको इस चैप्टर से मैं पढ़ा रहा हूं, आप कभी इस चैप्टर को ढूंढ करके कोई भी किताब आपके पास होगी आप हल करिएगा, मैं कह रहा हूं 99% चांस है, चांस नहीं कंफर्म है कि आपके सारे सवाल सही होंगे। अगर आपने अच्छे से चैप्टर को देखा होगा, पढ़ा होगा, समझा होगा, तो कहीं आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ये जो मेरे पीछे दिख रहे हैं दोस्तों, ये हमारे ई बुक हैं, हैंड रिटन नोट्स हैं, ऐसे विषय जो मैंने पूरे यूट्यूब पर दोस्तों पढ़ाए हैं, ये उन्हीं के दोस्तों हाथ से लिखी हुई जो है रचनाएं हैं, आप इन्हें ले सकते हैं हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से। बाकी किताबें अगर ऑर्डर करेंगे तो आपके घर जाती हैं, पैक होके बढ़िया से वो आपके घर जाती हैं, तो आप किताब भी ले सकते हैं। किताब जो है आप हमारे प्लेटफॉर्म से भी ले सकते हैं, या फिर फ्लिपकार्ट हो गया, मीशो हो गया, अमेजन हो गया, वहाँ भी किताबें हैं तो वहाँ से भी आप ले सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, समझ में भी आया होगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में। एक निवेदन आपसे है, अगर आपको तनिक भी लग रहा है कि नितिन सर बहुत मेहनत कर रहे हैं तो एक लाइक जरूर करिएगा, एक कमेंट जरूर करिएगा। आपके कमेंट से ना हमें और एनर्जी मिलती है और हमें लगता है कि मुझे और मेहनत करना चाहिए, ठीक है। और अगर हो सके तो आप वीडियो को शेयर करिएगा। निवेदन आपसे, ये आपका अपना चैनल है, हम किसी तरह का बहुत बड़ा ऐड नहीं करते हैं, एडवर्टीजमेंट नहीं करते हैं, बहुत बड़ी कंपनी फ्रेंचाइजी वाली व्यवस्था नहीं है, एक कमरे में रह के आराम से काम करते हैं और पिछले पाँच साल से लगातार मेहनत पे मेहनत, मेहनत पे मेहनत करते जा रहे हैं। जो चीजें अधिक से अधिक हो सकती हैं बच्चों के लिए वो हम करते चल रहे हैं, ठीक है। तो अगर थोड़ा सा सहयोग करेंगे तो अच्छा लगेगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.